नमस्कार, मैं हूँ Amish Devgan. आज मैं जिस मुद्दे पर बहस करने जा रहा हूँ वो बहस देश की उन तमाम बेटियों के नाम है जो दरिंदगी का शिकार हुई हैं, क्योंकि आज सुबह एक खुशखबरी आई कि पुलिस ने hyderabad के दरिंदों को एनकाउंटर में मार गिराया है। ये दरिंदे पुलिस से हथियार छीनकर भागने की कोशिश में थे, जैसी जानकारी मिली, जिसके चलते उन्हें ढेर करना पड़ा। लेकिन कुछ लोग इस एनकाउंटर पर खुलकर सवाल खड़े कर रहे हैं। मानवाधिकार के ठेकेदार बनने वाले कुछ लोग पुलिस को घेरने में जुट गए हैं और कांग्रेस ने तो आधिकारिक तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह कहा है कि इस एनकाउंटर की जाँच कराई जाए। यह ऑफिशियल बयान है। सवाल यह है कि क्या मानवाधिकार सिर्फ दरिंदों का, आतंकवादियों का और पत्थरबाजों का होता है? क्या सिर्फ कसाब, अफजल गुरु और याकूब मेमन का मानवाधिकार होता है? क्या दिल्ली की निर्भया, hyderabad की दिशा और उन्नाव की पीड़िता का कोई मानवाधिकार नहीं है? इसी मुद्दे पर आज जनता के बीच होगी इस सबसे बड़े विषय पर सबसे बड़ी बहस, और मेरे साथ तमाम दिग्गज लोग मौजूद हैं इस पर बहस करने के लिए। लेकिन पहले ही रिपोर्ट पे नजर डाल लेते हैं।
जितने रेपिस्ट जेल में बैठ के रोटियाँ तोड़ रहे हैं, हिसाब को बाहर करो, सड़क पे काटने का काम होना चाहिए।
हम खून का बदला खून इस चीज को क्यों नहीं फॉलो करते?
I think these kind of people need to be brought out in public and lynched.
आज की सुबह दिशा को इंसाफ की खुशखबरी लेकर आई। हैदराबाद गैंगरेप के चारों आरोपियों को पुलिस ने एनकाउंटर में मार गिराया। एनएच 44 पर जहाँ दिशा के साथ दरिंदगी हुई थी, ठीक उसी जगह पुलिस ने चारों को ढेर कर दिया। पुलिस का दावा है कि वो आरोपियों को सीन रिक्रिएट कराने के लिए लेकर गई थी। इस दौरान आरोपियों ने पुलिस से हथियार छीनने और भागने की कोशिश की, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें ढेर कर दिया।
पुलिस ने एक नजीर पेश किया है, बहुत खुश हूँ मैं, उस परिवार के लिए खुश हूँ कि उन्हों उनको हमारे जैसे सात साल संघर्ष नहीं करना पड़ा।
Actually, nothing can bring our sister back, but still I think it's a relief.
कि आज सुबह का शुक्रिया कि आज जो पहल हुई है, मुझे उसकी बहुत खुशी है। रेप और हत्या करते हैं, मुझे लगता है उसी जघन तरीके से अब उनको भी मार देने की, उनको सजा देने का वक्त आ
जो पुलिस ने किया है वह बहुत ही बहादुरी का कार्य किया है, वह न्यायपूर्ण कार्य किया है।
देर आए दुरुस्त आए, बहुत देर आए।
दूसरी तरफ कुछ लोग एनकाउंटर पर खुलकर सवाल भी उठा रहे हैं।
They were trying to flee or whether it was anything else. It must be inquired into.
मेरे ख्याल से इसकी पूरी इंक्वायरी होनी चाहिए। पुलिस ने कानून हाथ में लेके उनको मारना, ये इसका समर्थन कभी नहीं हो सकता।
किधर भाग रहे थे? चाहे उन्होंने कुछ भी अपराध किया हो, तो फिर कल आपको मारेंगे, मुझे मारेंगे।
उनको लॉ के सामने लाकर और फिर उनको सजा दी जाती। इससे समाज में एक तरह का मैसेज जाता कि जो इस तरह से करते हैं उनको कानून जो है सुरक्षा नहीं।
कुछ लोग जो है इस तरीके के प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं, उनको शायद पुलिस के कार्य कार्रवाई की जानकारी कम रही होगी।
उधर उत्तर प्रदेश में पुलिस एनकाउंटर पर सवाल उठाने वाली मायावती भी कहने लगी कि यूपी की पुलिस को तेलंगाना पुलिस से सीखना चाहिए।
जो पुलिस है उससे भी ये कहना है कि उनको hyderabad की पुलिस से उनको प्रेरणा लेनी चाहिए और सख्त कदम उठाना चाहिए।
लेकिन आज बड़ा सवाल यही है कि क्या एनकाउंटर पर सवाल उठाना जायज है? क्या चारों दरिंदों के मानवाधिकार का सवाल उठाकर hyderabad की बेटी के साथ नाइंसाफी हो रही है? इसी पर जनता के बीच होगी सबसे बड़ी बहस।
और मेरे साथ बात करने के लिए इस पूरी चर्चा में सोशल एक्टिविस्ट सुबुही खान का है, उनका स्वागत है। मेरे साथ इस चर्चा में बात करने के लिए मौजूद है Shoaib Jamai, president Indian Muslim Foundation के, ये भी बड़े सोशल वर्कर हैं। मेरे साथ डॉक्टर संबित पात्रा है, बीजेपी के प्रवक्ता। मेरे साथ रंजीत रंजन है, कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता, member of former member of parliament. मेरे साथ इस चर्चा में बरखा त्रेहन है, उनका स्वागत है इस चर्चा में, वो भी सोशल एक्टिविस्ट है। मेरे साथ इस चर्चा में निशांत वर्मा है, स्ट्रांग सपोर्टर हैं ह्यूमन राइट्स के। आप तमाम लोगों का स्वागत है और जनता आपका भी स्वागत है, क्योंकि दो देश की दो मुख्य पार्टियों के नेता मेरे साथ हैं, तो मुझे लगता है कि इस पूरे मुद्दे के ऊपर उसी पे चर्चा शुरुआत उसी से करनी चाहिए। मैं सबसे पहले रंजीत रंजन और संबित पात्रा आप दोनों को मौका देता हूं। रंजीत रंजन, आपकी पार्टी के अंदर ऑफिशियली इसका विरोध किया जा रहा है, लेकिन आप कह रही हैं कि ये अच्छा हुआ, और आपने मेरी एक बहस के अंदर बोला था कि एग्जैक्टली वही होना चाहिए जो इन्होंने किया है। क्या आपको लगता नहीं है ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन है?
देखिए, मैं आज भी उस बयान पे का, काबिज हूँ और आज भी कहूँगी कि अभी एक हुआ है और इमीडिएट बहुत सारे जो बच्चियों का बलात्कार हुआ, या तो उनको इमीडिएट फांसी होनी चाहिए या तो वो भागेंगे तो एनकाउंटर होना चाहिए। यहाँ पर कांग्रेस की बात नहीं है, बीजेपी की बात नहीं है, सपा की बात नहीं है, ये एक बच्ची के रेप की बात है। और बार बार मैं कहूँगी, मैं जितनी बार यहाँ पे अगर कांग्रेस को रिप्रेजेंट करने आऊँगी, लेकिन बलात्कार का मुद्दा होगा तो मैं सारे विक्टिम की माँ के रूप में बोलूँगी, उसको महसूस करके बोलूँगी, ना कि पार्टी लाइन। अगर पार्टी लाइन अगर कहती है, और मुझे नहीं लगता कि ये मैडम सोनिया गांधी जी के दिल की बात होगी या पार्टी के दिल की बात होगी, जहां तक जांच की बात है वो कानून जांच करेगा, लेकिन ये सिस्टम फेलियर, सरकार का फेलियर, हमारे कानून का फेलियर, बलात्कारियों को रोटी खिलाने का फेलियर, एमएलए एमपी जो बलात्कार करके पार्लियामेंट में टिकट देने का फेलियर, ये हमारे सिस्टम का ही फेलियर है जिसके कारण आज एनकाउंटर की नौबत आई है।
जी जी। जी। जी संबित संबित पात्रा, आज अप्रत्याशित दृश्य में देखने को मिले। पुलिस के लोगों ने पैर छुए, गुलाब के फूल बरसाए, लेकिन अभी अभी जो बड़ी खबर आ रही है, एमनेस्टी इंडिया कह रही है कि भारत में मानवाधिकारों का खुला उल्लंघन हो रहा है और उनके एक रिप्रेजेंटेटिव ने बोला है यह हिंदू राष्ट्र की तरफ एक कदम आगे बढ़ा दिया गया है।
इसमें हिंदू राष्ट्र कहाँ से आ गया? बताइए, इसमें धर्म क्यों लाया जा रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है।
यह बोला गया है।
और अमीश भाई, देश के इतिहास में ऐसा कुछ समय आता है, कुछ पल आता है जिसमें कलेक्टिव कॉन्शियसनेस जिसको कहा जाता है, पूरा देश एकमत होकर सोचता है, एकजुट होकर सोचता है, वह किसी प्रकार के विभाजन में नहीं सोचता है। जिस प्रकार से आज से सात साल पहले निर्भया के साथ जो कांड हुआ था, पूरा हिंदुस्तान दहल उठा था, पूरा हिंदुस्तान नतमस्तक हो गया था, शर्मसार हो गया था और पूरे हिंदुस्तान ने कलेक्टिव कॉन्शियस दिखाते हुए कहा था कि ये जो रेपिस्ट है उनको तुरंत फांसी पे चढ़ाना चाहिए। दिशा के साथ hyderabad में उस दिन सुबह जो हुआ 25 तारीख को, जब हम जगे अगले दिन सुबह तो ये विश्वास नहीं हुआ कि एक बेटी के साथ इस प्रकार हो सकता है। वो दरिंदगी इतनी खराब थी कि हर कोई हिल गया। और आज कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ क्लोजर हिंदुस्तान के हर व्यक्ति में है। देखिए, आप किसी से भी पूछिए, वो भले ही कैमरे पे कुछ कह रहा हो, कुछ कहने, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ भी कह रहा हो, मगर अंदर से उसको लगता है कि कि जिस प्रकार उस बेटी दिशा के माँ माँ बाप को लग रहा होगा कि हाँ मेरी बेटी के साथ न्याय हुआ, हर किसी को हिंदुस्तान में ऐसा लग रहा है।
पर एक सवाल उठता है संबित पात्रा, क्योंकि आप केंद्र की सरकार में है, क्या कानून का राज है या एनकाउंटर का राज है? ये ये सवाल इसलिए मैं पूछ रहा हूं क्योंकि ये कई लोगों के मन में सवाल है।
देखिए, इस पे नहीं, आपका बिल्कुल वाजिब प्रश्न है और हमें जवाब भी देना चाहिए।
लेकिन जिस तरह से पीछे ढोल बज रहे हैं, जिस तरह से राखी बांधी जा रही है, गुलाब की पंखुड़ियां बिखेरी जा रही हैं,
नहीं नहीं, देखिए दो चीज़ें हैं इसमें। कुछ तो कारण रहा होगा कि पुलिस ने ये कदम उठाए, पुलिस तो रोज ये कदम नहीं उठाती है और उसके विषय में मैं नहीं बता सकता क्या कारण रहे होंगे, वो पुलिस ही बताएगी किस प्रकार से किस प्रकार से भागना शुरू हुआ, वो भाग क्यों कैसे रहे थे, आर्म, मैंने सुना टीवी में जो भी मैंने सुना कि आर्म्स छीन के भाग रहे थे, और अगर दरिंदे आर्म्स छीन के भागेंगे तो पुलिस भी अपना काम करेगी।
जी, वही रिपोर्ट है अभी तक।
तो मुझे लगता है मेरा इस पर टिप्पणी करना
पर आपको सलाह भी मिल गई, मायावती ने सलाह दी कि यूपी पुलिस को भी ऐसा ही करना चाहिए।
नहीं ठीक है। देखिए, जो भी पुलिस है, पूरे हिंदुस्तान की पुलिस को अपने मंतव्य के हिसाब से उस समय जो भी घटना चक्र रहेगा उसके हिसाब से एक्ट करना पड़ेगा।
जी,
मैं एडवाइस नहीं कर सकता हूं कि पुलिस को उस समय कोई अगर आर्म्स छीन के भागेगा, नहीं ठीक बात है, अगर कोई आर्म्स छीन के भागेगा तो दरिंदों के साथ उस समय पुलिस किस कैसे व्यवहार करेगी, तो वो एक प्रवक्ता नहीं बताएगा पुलिस को ना, वो तो पुलिस अपने विवेक के हिसाब से, अपने मैनुअल के हिसाब से अपना व्यवहार करेगी।
मायावती ने एडवाइस करा,
उन्होंने आज किया है।
You are for it.
नहीं नहीं, देखिए, मैं, मैं हम लोग सब हिंदुस्तान के संविधान के हक में हैं, हम हिंदुस्तान की जनता के हक में हैं। पुलिस को कोई कारण जरूर रहा होगा जो पुलिस ने ऐसा काम किया है, और हम इस हक में हैं कि अगर दिशा के साथ जिस प्रकार की दरिंदगी हुई है वो दोबारा किसी भी कीमत पे नहीं होनी चाहिए, अगर होगी तो सजा मिलेगी।
जी जी शोएब जी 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 शोएब जमई, आप इस पर अपना क्या विचार रखना चाहते हैं?
देखिए अमीश जी, सबसे पहले तो मैं तेलंगाना hyderabad की जो पुलिस है उसको सलाम करना चाहूँगा। उनके जो
जी,
उनके जो होम मिनिस्टर है महमूद अली साहब, उनको भी सलाम करना चाहूँगा कि उन्होंने ये डेयरिंग दिखाई है। देखिए, सवाल ये नहीं है कि आज encounter हुआ तो कल कैसे हालात होंगे। मसला ये है कि जब कानून हमारा इतना लचीला हो जाए और अदालती कार्रवाई इतनी लंबित हो जाए कि निर्भया के केस को हो गए सात आठ साल, अभी तक उसकी जो है वो सज़ा होने के बावजूद भी, मौत की सज़ा होने के बावजूद फाइलें जो हैं कभी दिल्ली सरकार में कभी प्रेसिडेंट तक लटकी रहती है। तो लोग, जितनी हमारी बेटियां हैं उनका मोराल डाउन होता है कि ये दरिंदे बाहर घूम रहे हैं इतनी आसानी से और बेटियां कैद में रहे। बहुत सारे लोग हमेशा कहते रहते हैं कि आप भाई मिडिल ईस्ट से क्यों कंपेयर करते हैं या फिर शरीयत की बात क्यों करते हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप सारी चीज़ें उस पर लेके आएँ, लेकिन हमारे हिंदुस्तान का संविधान कई सारे देशों से बोरो करके बनाया गया है और बाबा अंबेडकर साहब ने जो है भी कहा कि जो अच्छी चीज़ें हम वो ले सकते हैं। मैं इस बात की वकालत करता हूं कि आज पार्लियामेंट में ये पब्लिक प्लेटफॉर्म ये डिस्कस करने की ज़रूरत है कि रेप के सिर्फ मामले में कोई ऐसा कानून जो मिडिल ईस्ट में चल रहा हो या फिर शरई तौर पर है, उसको अगर आप उसको अगर आप लाएं तो ये डिबेटेबल इशू बन सकता है।
आपने बड़े कायदे से क्रेडिट तो वहां के गृह मंत्री को, गृह मंत्री को महमूद अली साहब को दे दिया, लेकिन आप उनको क्रेडिट दीजिए, आप उनको क्रेडिट दीजिए, लेकिन वहां की पब्लिक पुलिस को क्रेडिट दे रही है।
इसको हाँ, इसको नकारा नहीं जा सकता अगर हमको बेटियों को सुरक्षित रखना है तो।
आप महमूद अली साहब को क्रेडिट दीजिए, वो आपका प्रोगेटिव हो सकता है।
वो होम मिनिस्टर है, पुलिस उन्हीं के उन्हीं के जो है अंडर होती है, तो जाहिर सी बात है जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी को हम लोग क्रेडिट देते हैं कि नहीं, तो फिर इसलिए मैंने कहा तो शरई कानून पे आप डिबेट होना चाहिए या कुछ अच्छी चीजें उसकी आप लाइए ताकि मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, शरीयत की बात।
तो उनसे फोन करके फैसला करवाया ये। जी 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 नहीं तो आपके नहीं, पर ये ये शरीयत कानून नहीं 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 तो आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं?
मिडिल ईस्ट से ये कानून जो रेप के लिए डिटरेंट बने, रेप के लिए डिटरेंट बने ताकि हमारी बहू बेटियां सुरक्षित रहे, उसके लिए दोबारा encounter करने की जरूरत ना पड़े, इसलिए मैं कह रहा हूं।
नहीं, मिडिल ईस्ट से शरीयत कानून ले आना चाहिए यहां पर। सुबुही खान, नहीं नहीं, मैं मैं देखिए आप बड़े दानिश्वर आदमी है, बहुत पढ़े लिखे आदमी है, पीएचडी है आप। मैं पर अंत तक ये नहीं समझ पा रहा आप शरिया कानून की वकालत कर रहे हैं, आप महबूब अली साहब या आ, आ, जो वहां के गृह मंत्री हैं उनकी तारीफ कर रहे हैं, या फिर आप पुलिस की डेयरिंग की बात कर रहे हैं?
सुबुही खान,
अमीश जी बहुत अच्छा आपने सवाल पकड़ा है।
चलिए ठीक।
ये अगर एनकाउंटर का क्रेडिट वहाँ के होम मिनिस्टर महमूद अली जी को दे रहे हैं, तो जब पुलिस ने प्रोएक्टिवली ज़ीरो एफआईआर लॉन्च नहीं करी थी और वो एफआईआर लॉन्च नहीं करने की वजह से उस लड़की का बलात्कार हो गया था, तो उसका उसका जिम्मेवार भी ये महमूद अली साहब को ही ठहराए। पहली चीज़। दूसरी चीज़ मैं बोलती हूँ कि देखिए, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन और जुडिशियल प्रोसेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट कड़ियाँ होती हैं। तो मैं इस चीज़ के लिए बहुत खुश हूँ कि एटलीस्ट जो पहली कड़ी है पुलिस, उसने देर आए दुरुस्त आए, जैसे अभी एक स्टेटमेंट आपने दिखाई थी कि एक्चुअली जी मैं बिल्कुल आपको ये लीगल और रैशनल माइंड अप्लाई करके बता रही हूँ, जो हुआ है कुछ भी इलीगल नहीं हुआ है।
आप पेशे से वकील भी हैं,
पुलिस ने एटलीस्ट एक भागते हुए अपराधियों को जो उनके हाथ से गन लेके भाग रहे थे, उनको पुलिस ने प्रोएक्टिवली, अगर
पर सवाल पूछा जा रहा है वो अपराधी अचानक भागने लग गए और उनको मार दिया गया।
देखिए वो जांच का विषय है अमीश जी, वो जांच का विषय है, हम
जी।
अरे आप मानती है ना, ठीक किया ना पुलिस।
उस पर नहीं आ सकते हैं। लेकिन मैं जी मैं लेकिन मैं ये बोलना चाह रही हूँ, मैं ये नहीं बोलूंगी कि पुलिस ने न्याय किया, प्लीज अरे बीच में मत टोकिए, मैं ये नहीं बोलूंगी कि पुलिस ने न्याय किया, न्याय तो कार्मिक हुआ है।
तो होम मिनिस्टर साहब, होम मिनिस्टर साहब पे तो इल्जाम तो नहीं लगाएंगे ना।
मैं मेनका गांधी क्या कह रही है वो व्यूअर्स को सुनाना चाहता हूं।
तो किधर भाग रहे थे, चाहे उन्होंने कुछ भी अपराध किया हो, तो फिर कल आपको मारेंगे, मुझे मारेंगे।
र-, रंजीत रंजन,
देखिए, उन्होंने एक बात और जोड़ी थी कि निर्भया का डिले हुआ तो इसका मतलब नहीं है कि दूसरे का एनकाउंटर कर दो। मैं मेनका गांधी जी से पूछती हूँ कि उनको तो और वुमेन एंड चाइल्ड के मिनिस्टर रही हैं, पहले ये आप मुझे बताएं, लाखों बच्चियों का रेप हो रहा है तो क्या ये सिर्फ एक निर्भया का रेप था? दूसरा, मेनका जी सड़क चलते अगर एक बिल्ली को आप चोट पहुंचा दीजिए तो उसकी एफआईआर दर्ज कर जाती है। अरे भाई, ये तो इंसान के बच्चियां हैं जिनको सड़क पे जलाया जा रहा है, आप उनके लिए कह रहे हैं कुछ भी अपराध किया हो लेकिन उनको जेल की रोटियां तोड़वानी है। ये सर से पानी ऊपर नहीं है। मुझे शर्म आ रही है कि एक महिला होते हुए, ये तो वही बात हुई कि सीतारमन जी के घर में प्याज नहीं खाते हैं तो भैया मेरे को फिक्र नहीं है, शायद इनका बेटा नहीं है तो मुझे फिक्र नहीं है। ये उन माओ से पूछो जिनकी बच्चियां हैं और जिनके साथ सड़क पे उनकी बच्चियों को जलाया हुआ है, और आप कह रहे हैं कि भाई कोई बात नहीं।
बरकत रेन, आप किसकी तरफ खड़ी है?
सबसे पहले तो मैं यहाँ से शुरुआत करना चाहूँगी कि ये बहुत ही जघन्य अपराध हुआ था और हमारे देश में एक लीगल जस्टिस सिस्टम है, उस न्याय प्रणाली के अनुसार जो भी हमारे जज साहब इसके ऊपर जो भी ऑर्डर आता, सारी प्रक्रिया को समझने के बाद कि क्या हुआ।
लेकिन तारीख पर तारीख पे फंस जाता है ना मामला,
नहीं नहीं, देखिए तारीख पे तारीख का एक अलग विषय है, उसका डिस्कशन हम दोबारा कर लेंगे, लेकिन अभी एट प्रेजेंट, अभी एट प्रेजेंट इस एनकाउंटर की बात करनी, एक तो इस इशू को पॉलिटिसाइज मत करिए, ये बिल्कुल भी पॉलिटिसाइज करने लायक इशू नहीं है।
पर वो दोनों साथ ही जुड़ते हैं।
दूसरा बहुत ही सेंसिटिव मामला है, हम वही, वही उन्हीं को सुना रही हूँ कि please don't politicise this issue, ये बहुत ही सेंसिटिव इशू है, रेप जैसा मामला है, हमें बहुत संगीतता से समझना पड़ेगा।
आपके सामने क्या हुआ, यहां तो शरिया भी बीच में आ गया,
मैं इसके अगेंस्ट हूँ जो एनकाउंटर हुआ है, एनकाउंटर के बिल्कुल अगेंस्ट हूँ जी बिल्कुल।
encounter हुआ, क्यों? उसके दो कारण।
उसके कारण यह है कि हमारा जस्टिस सिस्टम था, न्याय प्रणाली के बराबर हमें चलना चाहिए था, उनके अनुसार हमें आनी चाहिए थी,
बहुत बढ़िया जस्टिस सिस्टम हमारा, एक्सीलेंट सिस्टम।
जी जी,
हमें वेट करना चाहिए था और मारने का हक किसी को नहीं था।
मैं, मैं अमित जी बिल्कुल नहीं था।
वो जो वो बिल्कुल नहीं था।
बच्चियों को मारने का हक किसको दिया?
अगर पुलिस मार भी सकते थे
उन्हें भागने देते हैं।
अरे बच्चियों को मारने का हक किसने दिया?
उनके पैरों के नीचे, एनकाउंटर होता है पैरों के नीचे, पैरों के नीचे गोली मारी जा सकती है।
इस देश में बच्चियों को मारने का हक किसने दिया? इस देश में बच्चियों को मारने का हक किसने दिया?
Let let me speak. आप जब बोल रही थी मैंने एक बार भी बोला, बस यही है politicising.
अरे आपकी बच्ची भी है, आपके बच्चे के को जला देंगे, किसने दिया?
This is this is politicising.
मैं आज भी कह रही हूँ, no this is not politics.
Did I speak? आपके बीच में मैं बोली, मैंने कितनी शांति से
मेरी पार्टी कह रही है गलत है,
पर, पर
सुनी, मुझे बोलने का
मैं कह रही हूँ राइट है।
पर आप
कल मेरी बच्ची
मौका दिया जाए,
देखिए भावनाओं का
को मारेंगे वही
मुझे बोलने
अंबार भी है।
मारूंगी मैं,
ठीक है आपको बोलने का मौका
का मौका दिया जाए। बिल्कुल
कल मेरी
मिला।
मुझे बुला, मुझे बुलाया है तो मुझे बोलने का
बच्ची मारेंगे वही मारूंगी मैं, क्योंकि मुझे नहीं फेथ
बिल्कुल
मौका दिया जाए।
है, जस्टिस पर फेथ नहीं है।
बोलने का मौका मिलेगा।
आपको अगर एनकाउंटर करना है तो नेताओं,
नहीं पर आप निर्धारित नहीं करेंगे ना बरखा
अरे आप
अभिनेताओं,
त्रेहान।
कंपेयर कीजिए
आपने नेताओं और
बरखा जी आप निर्धारित नहीं करेंगे कि पैर
अमित जी,
अभिनेताओं पे
पे गोली चलानी चाहिए कि कहां गोली चलानी चाहिए, वो आप निर्धारित नहीं कर सकती ना।
अमित जी कंपेयर कीजिए। उन्नाव के, उन्नाव के थानादार, उन्नाव के पुलिस को आप फूल चढ़ाएंगे या hyderabad के पुलिस को फूल चढ़ाएंगे?
तो मार देंगे क्या? उन्हें मार देंगे क्या? आप बताइए, नेता और अभिनेता पे जब आरोप लगता है तब एनकाउंटर होता है, क्यों नहीं होता नेता और अभिनेता पे एनकाउंटर?
जिन्होंने चार्जशीट को कमजोर किया वो बेल से बाहर आए और लड़की को फिर मार दे, फिर जला दे, चढ़ाइए उस पे फूल, चढ़ाइए उस पे फूल।
नेता और अभिनेता के ऊपर एनकाउंटर क्यों नहीं होता?
जी जी देखिए यहां पर वुमेन
नेता और अभिनेता क्यों बच जाते
तभी पुलिस
बड़ी
हैं?
हिम्मत नहीं करती
उन पे
सारी ऑडियंस भी
है,
एनकाउंटर क्यों नहीं होता?
है जो कुछ
रेप के
तभी
कुछ कहना चाहती है।
आरोप
सर एक सेकंड रुकिए।
पुलिस हिम्मत नहीं करती है, तभी पुलिस हिम्मत नहीं करती है,
उन पे नहीं लगता, उनके ऊपर साबित भी होता है, फिर भी उन्हें देश से बाहर जाने की अनुमति मिल जाती है, उनके ऊपर तो कोई
तभी
बरखा नेचुरल जस्टिस तो
एनकाउंटर नहीं करता।
पुलिस हिम्मत नहीं करती है।
यह है कि उन्नाव की रेप पीड़िता को चला दिया गया, वो आज एम्स में
तो इस बड़ी मछली, इसमें
हॉस्पिटल में आईसीयू में,
जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है,
संभावनाएं, संभावनाएं
आईसीयू में
बाहर आ गए वो लोग।
बहुत हैं, संभावनाएं बहुत है। हो
क्या बात कर रहे
मैं निशांत
सकता है बड़ी मछली हो, एक चार लोगों को नहीं हैंडल कर पाए, हैंडकफ थे
अच्छा नहीं नहीं बरखा बरखा मैं ये समझ में नहीं पा रहा आप क्या कह रही है कि पुलिस भागने देती उनको हथियार लेकर, फिर
नहीं, पुलिस के पास पूरी पचास पुलिस फोर्स उनको हैंडल नहीं कर
इनको उस पे शक है,
ये आप कैसे
पाई, हैंडकफ
लेकिन
निर्धारित करेंगी?
करके लेकर गए थे वो हैंडकफ,
रेप पे शक है।
आपने कभी, मैं सवाल पूछता हूं, आपने कभी पुलिस में काम किया क्या?
हैंडकफ।
अपराधी को
जी मैं,
एक नहीं, रंजीत है,
बचाया जाता है।
मैं पुलिस, मैं पुलिस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन करना चाह, करवाना चाहती हूँ।
एक रंजीत, आपने पुलिस में काम किया क्या? तो वो तो मान ही रहे, वो तो सब बोल रहे हैं।
इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इसमें पूरी कार्रवाई होनी चाहिए इसके ऊपर।
जी जी निशांत, निशांत जी जी निशांत, ठीक है, बरखा बरखा जी हुआ, आपने अपनी बात को बोला।
मुझे
निशांत अब आप आ रहे हैं, मैं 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 जानता हूं मैडम आप भी कहना चाहती हैं, मैडम आप भी और आप लोग भी कुछ कुछ कहना चाहते हैं, और मैं चाहता हूं कि यहां पर जो लड़के हैं वो भी इस डिबेट को कान खोल के सुने और अपने दोस्तों को जाके अपने कॉलेजेस में कुछ कुछ जानकारियां दें, बड़ा जरूरी है। और, और निशांत आप क्या कहते हैं, ये नेचुरल जस्टिस हुआ है, कार्मिक न्याय है जैसे सुबुही खान ने बोला, या फिर आपको लगता है यह अन्याय है?
देखिए, सब सबकी बातें मैंने सुनी, मैं राजनीतिक बात कतई नहीं करना चाहता और मैं दोनों राजनीतिक पार्टियों को यहाँ कह दूं, आपसे नहीं कह रहा हूं, मैं कांग्रेस, बीजेपी और अन्य पार्टियों से कह रहा हूं, बलात्कार जो है, जघन्य अपराध आप सबके राज में हुए हैं, इसलिए आप लोगों को सबसे पहले इस जघन्य अपराध रोकने, कम करने के लिए जो हमारी सामाजिक त्रुटियां हैं, वो त्रुटियां जो हम अपने बच्चों को शायद नहीं सिखा पाते हैं, पहले वो सिखाना शुरू कराने का कुछ कदम उठाना चाहिए।
सर अपनी भी जिम्मेदारी है, सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी की जिम्मेदारी नहीं है।
तब तक होते रहे, तब तक रेप
मैं आ रहा हूं उस पर,
बीजेपी
होते रहे।
अब मैं, मैं पूरी बात कर लूं, मैं पूरी बात कर लूं, मैं पूरी बात कर लूं, मैं पूरी बात
कांग्रेस नहीं सिखाएंगी कि बच्चों को आपके क्या करना चाहिए, आपके बच्चों को आपको खुद सिखाना पड़ेगा, मां को सिखाना
बिल्कुल
कर लूं,
पड़ेगा,
माओ का बहुत रोल है।
मैं पूरी बात करूं, मैं पूरी बात करूं।
बापों को सिखाना पड़ेगा, परिवार को सिखाना पड़ेगा। बीजेपी नहीं सिखाएगी,
सिविल सोसाइटी का मामला है
यस, यस।
कांग्रेस नहीं सिखाएगी आकर।
ये, सिविल सोसाइटी का मामला है।
तो फिर, तो फिर ये जिन लोगों की हम बात कर रहे हैं, जो बलात्कारी लोग हैं, वो खाली पार्टियों से नहीं आते हैं।
आप कहां खड़े हैं, न्याय के साथ अन्याय के साथ?
बेटी के साथ कोई भी बलात्कार तो बहुत दूर की बात है, अगर ईव टीजिंग भी होती है वो एक अपराध है और किसी भी पुरुष को नहीं करना चाहिए। लेकिन सोहराबुद्दीन से लेकर के आज सुबह तक मैंने इतने केसेस स्टडी किए हैं कि सुप्रीम कोर्ट से लेके कई कोर्ट्स ने इतनी लताड़ें लगाई हैं फेक एनकाउंटर्स पे।
आप फेक एनकाउंटर कह रहे हैं इसको?
This is
जी, फेक एनकाउंटर।
मैं बोल लूं पूरा, जब मैं, देखिए आपने शुरू में कहा बहुत संजीदगी से बात करनी है, इसलिए फेक एनकाउंटर्स पे जब लताड़ें लगाई गई हैं तब हर एनकाउंटर की इंक्वायरी होनी चाहिए।
बिल्कुल।
क्या हम नहीं मानेंगे इस बात से?
तो हो ना सब
लेकिन, लेकिन हम जब तक उस इंक्वायरी का रिजल्ट ना आ जाए अथवा इस तरीके से पूरी बोलने नहीं दीजिएगा, इस तरीके से किसी भी अपराधी, जो कि अपराधी मान लेता हूं मैं अपराधी क्योंकि अभी एक्यूज थे, अपराधी को मारना वो इसलिए न्याय संगत नहीं है। सुबुही जी वकील हैं, वो जानती हैं कि अगर कोई अपराधी है तो उसको पता होना चाहिए कि उसको पनिशमेंट क्यों मिला है।
उसने अपराध किया।
ये हमारे कानून का न्यायिक
वेरी गुड। यस,
अरे
इसका
सिस्टम कहता है।
पार्लियामेंट में
जवाब मैंने अमीश please allow
आप उसको
एक सेकंड, एक सेकंड, एक
me,
मार देंगे तो
सेकंड, क्योंकि आप
Amish please allow me,
उसको नहीं मालूम चला और दिशा को न्याय
सोहराबुद्दीन को लेकर आए, इशरत जहां को लेकर आए, एक सेकंड, एक सेकंड,
Amish please allow me,
नहीं मिला।
अरे पार्लियामेंट में
please allow me, इनकी
एक बरखा
क्या
लिंचिंग की आवाज
जी,
करते बात
बातों का जवाब दे
बरखा जी,
आप?
रही हूं।
एक सेकंड, क्योंकि क्यों
पार्लियामेंट
बच्ची को क्यों नहीं पता चला?
अमीश इनका नाम बात
ए, ए, एक सुबह सुबह
पार्लियामेंट में ही लिंचिंग की आवाज।
का जवाब
सुबह एक सेकंड, नाम लेने की यहाँ पर बात नहीं है।
इनका जवाब दे रही हूं।
उन्होंने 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 बीजेपी कांग्रेस का भी नाम लिया, तो मुझे लगता है कि संबित पात्रा भी हाथ खड़ा कर रहे हैं, काफी देर से नहीं बोले हैं, क्योंकि आपने फेक एनकाउंटर की बात करी। आप, मैं समझ रहा हूं आप इसको बैकग्राउंड में कहां जोड़ना चाह रहे हैं।
कहाँ लेके जा रहे हैं?
लिंचिंग,
संबित पात्रा,
देखिए, मुझे लगता है पहला तो निवेदन मैं पूरे हाउस से करूंगा कि इस डिबेट को बहुत ही संवेदनशीलता के साथ हम करें। लाखों करोड़ों लोग हमें देख रहे होंगे और इस मुद्दे पर कम से कम हम चिल्ला चोट ना करें, ये कोई साधारण मुद्दा नहीं। दूसरी बात है, यहाँ अभी मेरे दोस्त निशांत भाई ने कहा कि चलो मान लेता हूँ मैं कि इन्हीं लोगों ने रेप किया। मुझे लगता है ये बहुत इनसेंसिटिव स्टेटमेंट है। आप कोई नहीं है जो आप मान लेंगे तो कुछ हो जाएगा। इन्होंने रेप किया, पुलिस ने बिल्कुल सबूतों के साथ उन्हें पिक किया, बल्कि पुलिस ने पहले तो गड़बड़ी की थी, एफआईआर नहीं करके, और क्या-क्या पुलिस का पाप रहा था वो भी हमने देखा है। इसलिए आप ये मत बोले कि मैं मान लेता हूं चलो अभी तो वो अक्यूज ही थे। ये जो बचाने की कोशिश होती है, मैं आपको उदाहरण दे रहा हूं दो तीन।
दोगली बातें मत करिए,
कुछ एक बड़े न्यूज़ हाउसेस ने आर्टिकल लिखे कि ये जो, ये जो रेपिस्ट था ना, ये सोल ब्रेड अर्नर था, अकेला गरीब घर का लड़का।
दोगली बातें मत। चिन्मयानंद को गोली क्यों नहीं
सर मैं बोल लूं प्लीज,
हाँ, उन्हें
मरवाई अभी तक?
सर, सर,
एनकाउंटर में नहीं गोली मरवाई।
चिन्मा चिन्मयानंद को गोली क्यों नहीं मरवाई?
सर मैं, सर मैं प्लीज बोल लूं, आप, आप, आप पूछ लीजिएगा, मैं जवाब दूंगा,
ये आप डबल बातें ना करिए।
हाँ, चिन्मयानंद को क्यों नहीं एनकाउंटर करवाया?
मैं पूछ, मैं जवाब दूंगा।
साबित कोर्ट करता है, पुलिस में आप संबित पात्रा नहीं करते हैं,
आप, आप लोगों ने अभी कहा ना कि हमें बोलने दीजिए, मैं तो आपके बीच में नहीं बोल रहा था।
एक second sir, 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 sir,
साबित कोर्ट करता है।
एक सेकंड,
क्या
अगर यही लॉजिक ली जाए तो अब तक चिन्मयानंद को गोली मार
एक सेकंड मैं बोल लूं, सबके बीच में,
अरे ऐसे चिन्मयानंद
देनी चाहिए थी और कुलदीप
सबके बीच में आप लोग मत बोलिए।
जैसे तो बहुत है।
सेंगर को तो इस समय नरक में होना चाहिए था और नित्यानंद स्वामी, स्वामी तो कहना ही गलत है, वो बाहर निकले उसके पहले मार देना चाहिए था।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक, ठीक,
हाँ, वही तो मैं कह रही थी, एनकाउंटर उनका क्यों नहीं करवाया?
आसाराम जेल में नहीं, नरक में होना चाहिए था।
उनका क्यों नहीं एनकाउंटर करवाया?
ये ये क्या, ये कौन पॉलिटिकल पार्टी आप बात कर रही?
चलिए, ठीक, ठीक। कहा कि बेचारा लड़का गरीब घर का है, ये अकेला ही ब्रेड अर्नर था, और रात को बेचारा डर के आया और किस प्रकार सहमा सहमा वो सोया था, ये हमें बंद करना होगा। ये जो आतंकवादियों को, रेपिस्ट को, डकैतों को हम यूलोजाइज करते हैं ना, ये कैसे अकेले सोल ब्रेड अर्नर हैं, हेडमास्टर के बेटे हैं, ये देखो ये आतंकवादी हेडमास्टर का बेटा था, कितना बड़ा था, ये इस काम को बंद करना होगा। दूसरी बात, मैं एक बहुत आदर के साथ मेरी बहन खड़ी है, बिल्कुल सही बात है, बेटी या बेटा उसके दर्द को माँ बहुत ज़्यादा समझती होगी और माँ ही जानती होगी क्या गुजर रहा होगा, मगर पिता को भी डिस्काउंट ना करे, पिता भी अपनी बेटी के दुख को समझता है और आज जो हुआ है उससे पिता भी पित, पिता भी सुखी महसूस कर रहा होगा कि हाँ बेटी को न्याय मिला है, इसलिए पिता के नाते भी हम सबको अपने बच्चों के साथ खड़ा होना पड़ेगा।
बिल्कुल एक पिता ने किया।
दूसरी बात, जहां तक मेरे भाई,
ये राम रहीम को बेल कैसे लेने दी फिर?
एक सेकंड, एक सेकंड,
एक सेकंड, एक सेकंड, ए, ए, अरे भैया क्या हो रहा है, क्या
राम रहीम को बेल कैसे लेने दी साहब? इन लोगों ने राम रहीम को
अमीश प्लीज अलाउ मी,
आप, आपने, आपने सवाल पूछ,
बेल कैसे लेने दी? ये इनके दोगले चेहरे,
जवाब देने दीजिए।
आप, आपने सवाल
एक
अरे मुझे इनकी
पूछा, एक सेकंड, एक सेकंड,
तरफ आपको बेवकूफ बनाते, उधर राम रहीम की बेल कोई
निशांत, निशांत, निशांत,
एक सेकंड, एक
अपोज तक नहीं करते,
निशांत, निशांत,
सेकंड, एक सेकंड,
कैसे लेने दी आपने?
निशांत, हौसला रखने
कैसे ले-, क्या हौसला रखेंगे?
क्या
राम रहीम बाहर कैसे आया? आपकी सरकार दोनों जगह
अरे बेल
क्या हो,
केंद्र में आपने कैसे बाहर आने दिया?
सरकारें देती है क्या? बेल सरकारें देती हैं या जुडिशियल प्रोसेस होता है बेल लेने का?
आ गई ना जुडिशियल प्रोसेस में।
कैसी बातें कर रहे हैं आप यहाँ पे?
अपोज कौन करता है?
एक
कोर्ट ने दी है
ये
सेकेंड, आप लोग, आप
बेल।
इन्होंने साबित कर दिया
एक,
अरे कैसी बात कर रहे हैं?
कि आपका
एक, एक सेकेंड,
ये सिर्फ
प्रोसिक्यूशन नालायक है, आपका
एक सेकेंड, एक सेकेंड, देखिए,
ये पार्लियामेंट,
प्रोसिक्यूशन नालायक
एक सेकेंड, एक
ये जो
है। ये जो सात सात साल जा रहा है, ये प्रोसिक्यूशन की वजह से जा रहा है।
सेकेंड, एक सेकेंड, सर, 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 एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, बेल, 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 बेल मिलना, बेल, बेल का मामला आप हाई कोर्ट पर सवाल खड़ा कर रहे हैं।
ये कानून का जो आड़ लेते हैं, ये प्रोसिक्यूशन नालायक है, नालायक प्रोसिक्यूशन की वजह से बलात्कारी बाहर है।
का आह्वान पार्लियामेंट से हुआ था,
ये बेल सरकारों के हाथ में नहीं होती, ये वाजिब बात है, हाई कोर्ट के हाथ में होती है।
अरे प्रोसिक्यूशन किसके हाथ में होता है?
एक सेकेंड,
लेकिन जज के विवेक पे
प्रोसिक्यूशन किसके हाथ में होता है?
पब्लिक,
डिपेंड करता है।
आपको बता दूं मैं, हाई कोर्ट प्रोसिक्यूशन के दावों पे चलता है।
आप कुछ कहना चाहते हैं? आप लोग कुछ कहना चाहते हैं? जी जी जी, आप मैडम कुछ कहना चाहते हैं? एक सेकेंड, एक सेकेंड, अब इनको बोलने दीजिए। बोलिए मैडम,
मैं
एक सेकेंड जी।
मैं आपसे ही पूछना चाहती हूँ, आपने एनकाउंटर को गलत बताया। यदि हम छोड़ देते हैं उन व्यक्तियों को तो फिर से हरकत करेंगे वो, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि अभी तक निर्भया को जो न्याय मिलना था वो नहीं, तो उस माँ के दुख दर्द को समझिए कि वो कितनी तकलीफ में रह रही होगी।
जी, मैं उस माँ के दुख दर्द को समझती हूँ और उन्हें जरूर मिलना चाहिए, कड़ी से कड़ी सजा मिलनी
इनके आंख में आंसू हैं। बोलिए, बोलिए, क्या कहना?
तो हम, मैं तो चाहती हूँ कि जो, जो भी इस प्रकार के कार्य करे,
चाहिए। मैं बिल्कुल इसके पक्ष में नहीं हूँ, फांसी मिलनी चाहिए।
कम से कम, कम से कम, कम से कम दर्द को तो समझे हम।
जो जघन्य अपराध करते हैं,
वो महिला रो रही है, कम से कम वो तो देखें हम।
जो जघन्य अपराध करते हैं उनके हाथ पैर काट देने चाहिए और जनता के सम्मुख उनको रखना चाहिए और वो जनता उसका न्याय करेगी।
आज मर्डरर, कल मर्डरर को बोलेंगे, परसों टेररिस्ट।
मैडम हमारा आपसे क्वेश्चन है और सर आपसे हमारा ये क्वेश्चन है कि आपने तो बड़े आराम से कह दिया कि उसका वो जिम्मेदार है, क्यों उनका जो है encounter किया गया। हम कह रहे हैं बहुत अच्छा किया गया, encounter किया गया। जितने लोग हैं जो आपके जो जिस लड़की की माँ है आशा जी, वो जो है उसका हुआ। एक लड़की को जो है सब लोग तमाशा देखते रहे और बारह लोग उसको जो है नोच नोच करके खा रहे थे। तब उस समय शर्म किसी को नहीं आई। ये ध्यान में रखना चाहिए। एक तीन महीने की बच्ची का रेप हुआ और एक पचासी साल की बुजुर्ग माता जी का रेप हुआ। उन्होंने किसी भी महिला ने किसी का क्या बिगाड़ा था? आपको ये होना चाहिए कि जितने ये सात साल से बिठा बिठा के रोटियां खिलाई जा रही या जितने भी मंत्री संतरी हैं, चाहे वो बीजेपी में हो, चाहे कांग्रेस में हो, चाहे सपा में हो, चाहे बसपा में हो, इनको सबको जो है फांसी की सजा देनी चाहिए और इनके उस अंग को भंग कर देना चाहिए जिससे और ये चीज जैसे सऊदीया का कानून है उस तरह से खुले आम होना चाहिए जिससे कि जो है लोगों को सड़क पे देख करके रूह कांप जाए और जो है उसके बाद शायद ये अत्याचार होने बंद हो जाए और महिला भी
तो ये बोलिए ना, उनको भी फांसी दिलवाइए, हम आपके साथ हैं, एनकाउंटर उनका भी करवाइए। हाँ, इसके लिए कोर्ट है और इसके लिए कोर्ट है, इसके लिए कोर्ट है,
जी जी
आजादी की सांस ले सकेगी।
इसके लिए कोर्ट है। और उन्हें उन्हें
बहुत सही सवाल है, सम्मान
आपको क्या
एनकाउंटर हो
करता हूं मैं
जी जी
मालूम कि क्या होता है
आपका
जी जी जी
इस
और इसीलिए
और
तरह के बहुत
मैं कह रहा हूं।
एनकाउंटर उनका हो।
बुरे बुरे वो होते हैं। हम लोगों को रात को डर लगता है। आपको पता है मेरी माँ लखनऊ से मुझे फोन करती कि बेटा तुम कहाँ पे हो, सीपी में हो, अब तुम घर जाओ, सूरज डूबने से पहले तुम घर जाओ, ऐसा ना हो कि कल को जो है कुछ हो जाए और तुम यहाँ अकेली हो और हम क्या कर लेंगे।
शर्मनाक,
इस तरह से जो है आप ये सोचिए, हर मैं जैसी हर लड़की की माएँ डरती होंगी और पता नहीं कहाँ कहाँ से उनको फोने करती हैं। कभी किसी ने भी किसी महिला के, किसी लड़की के, किसी बच्ची के दिल पे हाथ रख के पूछा, बाप तक जो है रेप करता है उस बाप को भी शर्म आनी चाहिए और उस माँ को चुप नहीं बैठना चाहिए जिसके आदमी ने अपनी बच्ची का रेप किया, उसका गर्दन काट देना चाहिए। इस तरह की होना चाहिए कानून। कानून इस तरह का नहीं हो कि रोटियां तुड़वाओ और जो मर्जी आए वो खाएं और वो खिलाओ, ऐसा कानून नहीं होना
बहुत सही है।
आप बिल्कुल आप
चाहिए। बिल्कुल ये गलत है, गलत है, बहुत गलत है जी।
बिल्कुल देखिए भावनाओं का अंबार है और इसलिए मैं कह रहा था कि इस बहस को हमें सीरियसली लेना चाहिए। I am really too sorry to say Nishant Verma, आप इसको इतना पॉलिटिसाइज करने का आपने प्रयास किया जो बेहद गलत था।
नहीं, मैंने नहीं किया।
मैं आप मैडम आप कुछ कहना चाहती हैं?
जो सच्चाई है वो बताना मेरा भी फर्ज है और मैं भी इमोशनल हूं, इमोशनल हूं, लेकिन इसका मतलब मैं सच्चाई से पीछे नहीं जाऊंगा।
जी आप बताते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप मैडम क्या कहना चाहती हैं?
बहन
मैं ये कहना
जी
आपकी बात सही है, सब मानते हैं सम्मान के साथ,
चाहती हूँ कि हम,
खड़े खड़े होइए
उस चीज के लिए कोर्ट है और कोर्ट
मैं ये कहना चाहती हूँ कि
सर, एक एक
है और कोर्ट
नारा दिया है
एक, एक
लेती है कदम अपना।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन हम बेटियों को तो पढ़ाते हैं, लेकिन उनको बचाएगा कौन?
ये सवाल उधर जिसने नारा दिया,
कौन आएगा उनको बचाने? नहीं, सबके लिए ये, सबके लिए।
जिसने नारा दिया, हम तो चाहते हैं बेटी बचाए,
कम से कम आँसू तो देख ले हम।
उन्होंने क्या किया?
एक सेकंड,
उन्होंने क्या किया?
जरूरी है वो वो कैसे अपने बात से बांटता
आप लोग कम से कम आँसू, प्लीज चुप रहिए आप लोग, आँसू तो देख ले हम लोग।
उन्होंने क्या किया? उन्होंने क्या किया? हम, हम अपनी बेटियों को बाहर भेजते हैं, इस बेस पे भेजते हैं कि शाम को वो कब लौटेगी, कैसे लौटेगी, कैसे हम उनको मजबूती दिलाए। हम पूछना चाहते हैं, मैं अप-, मेरा भी बेटा है, मैं वो-, वही उसको पूछती हूँ कि बाहर जाके तू प्लीज किसी पे तो आग उठा के नहीं देखना, लेकिन घर आके मुझे ये लगता है कि कहीं से कोई मुझे शिकायत ना आ जाए, लेकिन क्या किया जाए।
अब ये तो आम सवाल है ना।
जी
तो।
असुरक्षा बेटा और बेटी दोनों के लिए होती है, दोनों अनसेफ हैं।
जी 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 जी। देखो मुझे पता है आप सब लोग रो रहे हैं और एक तरह से भाव, आप क्या कहना चाहती है, जो भी आप बोलना चाहती है बोले।
ऐसा नहीं है कि सिर्फ बेटियां, बेटे भी अनसेफ होते हैं जब बाहर जाते हैं।
मैं चाहता हूं कि आप लोग बोले।
बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगी, आपने encounter वाली बात बोली तो ये मेरे व्यक्तिगत राय से बहुत सही हुआ। क्यों? क्योंकि अरे हम लोग, हम लड़के हैं, हम जानते हैं ना कि अगर देर रात को अगर सात मतलब सात बजे भी सर्दियों में अंधेरा हो जाता है, हम लोग बाहर जाते हैं, हम लोग को पता है ना कि किस तरीके से लोग हमें देखते हैं, कमेंट पास करते हैं। अगर रोड पे मैं अकेले चल रही हूँ तो मुझे ये लगता है कि अगर बाई चांस किसी लड़के ने मेरे को सामने आके कुछ बोल दिया या कुछ मेरे मुंह पे एसिड ही फेंक के चला गया तो मैं क्या कर पाऊंगी, मैं कुछ कर पाऊंगी उस, उस समय तो मैं कुछ नहीं कर सकती ना सर। सबसे ज़्यादा इस चीज़ पे दुख होता है।
तो सिर्फ एक यही सोल्यूशन है।
ये देखिए, आप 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 कुछ कहना चाहती हैं?
मैं तो ये कहूँगी इस उम्र में भी मुझे डर लगता है, यदि मुझे कहीं जाना होता है तो मुझे सोचना पड़ता है कि मुझे इस समय निकलना है या रात होने से पहले घर आना है, तो मुझे इस उम्र में भी डर लगता है।
यस, किसकी विफलता है?
ये देखिए, हम हम
ये आप प्लीज, मैं इनकी बात का जवाब दूं।
किसकी विफलता है?
किसकी विफलता का क्या मतलब है?
नहीं नहीं, बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी बात कर रही हैं,
हम सबकी है, हम सबकी है।
प्लीज प्लीज please
मैं तो मैं तो कह रही हूँ गैर
बहुत जरूरी। सोल्यूशन
please, enough is enough,
सामाजिक
कैसे आएगा?
enough is enough.
समाज, हम सबकी, हम सबकी
हम सबकी
बिल्कुल, मैं आपको
विफलता है, हम सबकी विफलता है।
विफलता है, हम सबकी
मुझे लगता है कि
इंडिया
विफलता है।
बिल्कुल सोल्यूशन की बात करेंगे।
को एक सेफ कंट्री बनाना, हम सारी सॉल्यूशंस की बात क्यों नहीं करते?
देखिए, मुझे लगता है कि काफी भावनाओं का अंबार है, तो उस, उस उसकी हमें
जी, सॉल्यूशन की बात होनी चाहिए।
जी बिल्कुल,
उसकी हमें इज्जत करनी चाहिए। शायद मेरे मन में भी सवाल नहीं है इस समय, मैं आपको बता रहा हूं, इन सब की बात सुनकर मैं भी आ, आ, मेरे मन में भी सवाल नहीं है, शब्द नहीं है, लेकिन फिर भी फिर भी
मेरा कानून अलाउ नहीं करता, मेरा कानून अलाउ नहीं करता, माफ
कानून बहुत स्ट्रिंजेंट है।
मेरा कानून तो रेप भी अलाउ नहीं करता।
कीजिएगा, मैं सेंटिमेंटल हूं, मैं इमोशनल हूं, मैं आपकी इज्जत करता हूं, लेकिन मेरा कानून ये अलाउ नहीं
क्या बात कर रहे हैं? मेरा
ठीक है, आपने
करता।
कानून बलात्कार
बोल दिया।
आप कानून बदल दीजिए,
अलाउ करता है क्या?
सुबुही खान,
उस दिन बात करेंगे।
नहीं नहीं, कानून
ठीक,
कानून अलाउ नहीं करता।
ऑलरेडी बहुत स्ट्रिंजेंट है।
बरखा जी अपनी टर्न पे बोलिए आप, निशांत अपनी टर्न पे बोलिए, गलत कर रहे हैं आप दोनों।
जवाब देने दीजिए।
जी जी जी।
सुबुही खान बोलिए, वो एक जी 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 sir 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 बिल्कुल आपको मैं मौका दूंगा।
आप और मैं कानून से ऊपर नहीं है सर, आप और मैं सर
ए
हमारा कानून बलात्कार का परमिशन दे रहा,
कानून से ऊपर नहीं है, हम
कानून बहुत
ए
और आप कानून से ऊपर नहीं है।
स्ट्रिंजेंट है
ठीक है सर, सर सर हुआ।
हमारा कानून बलात्कार की परमिशन दे रहा।
सुबुही खान अब आप बोलिए। एक सेकंड निशांत जी, निशांत जी आप गलत करें कम से कम।
उसकी सजा देता है मैडम।
अरे क्या सजा है? नहीं मिल रही है तो ये
रंजीता जी, रंजीत जी
तो कानून बदलिए, तो यहां पे क्या बोल रही हैं
सिचुएशन आई।
कानून बहुत
मैं एक मिनट बोलना चाहूंगी, प्लीज प्लीज।
आप? कानून बदलिए।
ठीक ठीक है, आप बोलिए।
कानून बहुत स्ट्रिंजेंट।
आपका भी गुस्सा जेन्युइन है। पॉलिटिकल बहुत सारे लोग बलात्कारी हैं, प्लीज सुनिए, और सदन में हैं। मैं यहां से बोलती हूं, वो भी ब्रूटल अपराध है, उनको सदन के अंदर बैठाना।
उनका एनकाउंटर कब होगा?
मैं तब से क्या बोल रही हूं, ये हमारा सिस्टम फेलियर है, सिविल सोसाइटी का फेलियर है, जिसका नतीजा है कि उनको भागते हुए गोली मारनी पड़ी। क्या करते पुलिस वाले?
नहीं,
उनको छोड़ देते कि
ये ये गलत है,
अमीश,
जाओ फिर एक
ये गलत है।
अमीश प्लीज कानून।
बच्ची का बलात्कार करो।
अब आप भड़का रही हैं, माफ
इन्वेस्टिगेशन होने दीजिए,
क्या बात कर रहे हैं?
कीजिएगा, ये अब आप भड़का रही हैं,
अरे आप क्या भड़का
इन्वेस्टिगेशन।
ये कानून के खिलाफ भड़का रही हैं,
रहे हैं? अरे क्या भड़का रहे हैं?
अरे कानून का
ये आप कानून के खिलाफ
बहुत
कानून कर रहे हैं
भड़का रही आप
हम कहेंगे आप भड़का
अमीश प्लीज़ मुझे
कानून
रहे हैं।
जवाब तो देने दीजिए।
के खिलाफ कैसे कह सकती है?
मैं कहूँगी
कानून के कानून के दायरे में काम हुआ ना।
तो क्या हुआ? कानून के खिलाफ की बात कैसे कर सकते हैं?
अमित जी ये बलात्कारियों को भड़का रहे हैं बलात्कार करने के
अमीश
ये गलत बात है ये।
लिए। मैं भी बोलूँगी ये
नहीं। अमीश
आप गलत बात मत भड़काइए।
बलात्कारियों को शह दे रहे हैं।
आप आप
अमीश प्लीज़।
निशांत निशांत शांत रहिए।
सम्माननीय व्यक्ति हैं।
आप शह दे रहे हैं बलात्कारियों को।
आप गलत बात नहीं कहेंगी।
पार्लियामेंट में लिंचिंग की बात
ए, एक सेकंड
देखिए मैं दस मिनट बोलूं
सम्माननीय व्यक्ति ये नहीं कहेंगे।
बिल्कुल बोलिए, आपकी आवाज़ आ रही है, बोलिए बोलिए बोलिए।
दस सेकेंड दस सेकेंड।
जी बिल्कुल दस सेकंड दिए।
ऐसे लोग जो बलात्कार करते हैं ना उनको आपकी स्टेटमेंट से शह मिलती है कि आप जैसे लोग उनको बचाएँगे वो जेल से उन्नाव से निकल के वो लड़का उस लड़की को मारने की जो हिम्मत आई है ना आप जैसी स्टेटमेंट ह्यूमन राइट्स की स्टेटमेंट और वैसे बलात्कारी पॉलिटिशियन ये फैक्ट है।
माया कोडनानी माया कोडनानी और बाबू बजरंगी जैसे मास मर्डरर्स को छोड़ने वाले लोग यहाँ मुझसे बात कर रहे हैं।
अरे दोनों दोनों बलात्कारी हैं दोनों बलात्कारी हैं दोनों का पक्ष नहीं लीजिए दोनों का पक्ष नहीं लीजिए दोनों का पक्ष नहीं लीजिए।
ये आप लोग छोड़ने वाले लोग मुझसे बात कर रहे हैं। आप लोग ये बातें नहीं करेंगे।
एक सेकंड, देखिए देखिए लोग रिएक्ट कर रहे हैं।
आप कानून से ऊपर नहीं है। आप कानून से ऊपर नहीं है। कानून से ऊपर ना आप ना मैं, कोई कानून से ऊपर नहीं है।
एक सेकंड, बैठिए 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 आप लोग। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। ये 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 कुछ लड़का सवाल बोलना चाहता है।
चीखने से कुछ नहीं होगा।
बोलिए बेटा, बोलिए बोलिए।
ये कानून से
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। निशांत वर्मा,
ये लोग बचाएँगे।
भड़काने का बंद करिए।
एक सेकंड, एक निशांत वर्मा, एक सेकंड, निशांत वर्मा शांत बैठिए आप।
आप भी बंद करिए भड़काना।
आप आप बलात्कारियों को शह दे रहे अरे क्यों नहीं गुस्सा आएगा?
कानून से ऊपर कोई नहीं है। कानून जहाँ पे है, कानून अनकात करेंगे।
नहीं, कोई बलात्कारियों को
आप कानून से ऊपर
आप शह दे रहे कि
शह नहीं देगा।
नहीं बोलेंगी।
जाओ बेटा भाग जाओ, दो चार
क्या कह रही है?
एक
लड़की का और रेप करो।
किसी को भी मार दो।
सेकंड, एक निशांत निशांत प्लीज़,
आप शह दे रहे
क्या जस्टिफाई कर रहे हैं?
कम से कम से कम यहाँ पर आधे दर्जन से ज़्यादा लोग रो रहे हैं।
मारेंगे ऐसे लड़कों को, मारेंगे ऐसे लड़कों को।
आप क्या प्रोग्राम में कहना चाहते हैं कि आज ये प्रोग्राम खत्म होने के बाद सड़क पे लोग गोलियाँ मारेंगे?
बरखा बरखा प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, यह आधा दर्जन से ज़्यादा लोग रो रहे हैं। जी जी, एक सेकंड,
आप क्या कहना चाहते हैं?
क्या ये चाहते हैं ये लोग?
निशांत निशांत प्लीज़ मेरी
अमित जी
नहीं तो आप क्या भड़काना चाहते हैं इस प्रोग्राम में?
रिक्वेस्ट को मानिए। रिक्वेस्ट, एक सेकंड, रिक्वेस्ट को मानिए
आप क्या कहना चाहते हैं?
आप क्या प्रोग्राम में भड़काना चाहते हैं कि यहाँ से बाहर निकल
निशांत, रिक्वेस्ट को मानिए।
कि रेपिस्ट अमित जी
के प्रोग्राम खत्म हो जाए, लोग गोलियाँ चलाने लगे, ये चाहती है आप?
जी जी जी, ए, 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 एक सेकंड,
ठीक है, अगर मैं भड़का रही हूँ बच्ची के लिए तो ये क्या रेपिस्ट को शह दे रहे तो क्या होना चाहिए?
अब देखिए
रेपिस्ट मरना चाहिए या शह मिलनी चाहिए?
अगर कानून की बात करना गुनाह है, कानून की
निशांत, निशांत देखिए, ये ये
मरना चाहिए वो,
बात करना आप ये चाहती
निशांत, एक
मरना चाहिए वो, मरना चाहिए वो।
है कि प्रोग्राम से बाहर निकल के गोलियाँ चले, आप ये चाहती
एक
यस, फांसी पे
है, आप
सेकंड, एक सेकंड, सुबह
लटकाना चाहिए,
ये चाहती है,
सुबह संबित संबित
फांसी पे लटकाना चाहिए,
वो तो कानून लटकाएगा ना
संबित संबित, निशांत वर्मा,
मरना चाहिए,
बहन, वो कानून लटकाएगा,
निशांत
मरना चाहिए।
आप नहीं
वर्मा, निशांत
ये भी
लटकाएँगी, मैं नहीं लटकाऊँगा।
वर्मा,
कानून के तहत हुआ।
ये गलत है, ये गलत है, गलत है।
देखिए ये
क्या
आप ये नहीं भड़का सकते कि आप
आपको गलत लग रहा है ना,
अमित जी, क्या
बाहर निकल के गोलियाँ चलाने लगे।
आप हो गया, आपको गलत लग रहा है ना, आपने अपनी बात को रख लिया।
काउंटर क्या हमने किया है?
कानून अपनी जगह पे है,
देखिए रंजीत रंजन,
नहीं नहीं, गोली क्या आपने मारी?
कानून के रखवाले ऐसे बात
हमने
न किसी ने नहीं मारी।
करते हैं।
मारी? कानून ने कानून के तहत मारी, फिर क्यों प्रश्न कर रहे हैं आप?
जी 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 जी, एक एक सवाल, एक सवाल, एक सवाल, एक सवाल, सवाल ले ले, सवाल ले ले।
अरे कानून ने कानून के तहत उनको बलात्कारी होने पे नहीं मारी है, भगोड़े होने पे मारी है। सही बात करिए आप अपनी।
संबित पात्रा आप बोल लीजिए, फिर मैं सवाल लेता हूं बेटा आपका।
मैं अभी बच्चियों का, मैं मुझसे बोला नहीं जा रहा है, मैं सबको देख रहा हूँ, हर महिला यहाँ रो रही है, किसी के आँसू दिख रहे हैं, किसी के दिख नहीं रहे, ना जाने वो कितना कुछ सोच रही होंगी वो अपने बचपन से अब तक।
मैं चिल्ला रही हूँ ना, सोलह साल की बेटी है मेरी, प्रश्न करती है मुझसे कि कैसे सेव करोगे मुझे, क्यों मुझे रात में दस बजे जगने से जाने से रोकते हो?
ठीक बात है।
वो जिम जाती है ना, मैं सही बता रही हूँ, रोंगटे खड़े होते हैं कि जिम अगर बंद होने होने वाला होगा, बत्ती बंद हो रहेगी, पता नहीं कौन भेड़िया छुपा होगा, उसके लिए निकल जाऊँगी।
तो बंदूक लेके नहीं निकलेंगे हम सड़क पे, हम बंदूक पे लेके निकलेंगे।
अगर मेरी बेटी के साथ होगा तमाशा देखूँगी मैं,
क्या बात कर रही हैं आप? हम बंदूक लेके निकलेंगे सड़क पे?
अब मैं मैं रंजीता
किसी ने
मेरी बेटी के साथ
रंजीता जी
कोई निकला बंदूक लेकर अभी
होगा मैं
तो फिर
तक?
तमाशा देखूँगी।
ये कहना क्या चाहती है?
वाह वाह,
ये जस्टिफाई कर रही किलिंग को।
एक सेकंड, मैं जरा बोल दूँ।
तो मर्डरर
निशांत वर्मा
मैं नहीं कर रहा,
मेरी बेटी के साथ
आप अनफेयर
लेकिन
होगा मैं तमाशा
कर रहे हैं आप।
मैं तो नहीं कर रहा, लेकिन ये कर रही है।
देखूँगी, मैं तमाशा देखूँगी।
अरे मेरी बेटी के साथ
एक
अरे क्या बातें हो रही है यार ये?
छेड़खानी करो,
अमीश जी
नहीं, क्या बातें हो रही है अमीश भाई ये?
मैं एफआईआर दर्ज कराती हूँ, मुंह तोड़ दूंगी उसका,
नहीं, पर आपने आप एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड
I mean ये लोग कानून के ऊपर है क्या? ये लोग कानून के ऊपर है।
मुंह तोड़ दूंगी उसका।
ये ये चाहते हैं
टेररिस्ट का एनकाउंटर कब होगा?
एक सेकंड, पर
या
कि किसी के घर में
पर पर
तो मुझे तो चुप करा दो फिर
मेरी
मैं बिल्कुल मौका दूँगा,
आप
बेटी के साथ कुछ
बिल्कुल।
आपसे विंगी को बुलवा रहे
हो तो मैं जाके मार दूं।
निशांत निशांत शांत बैठेंगे
हैं।
नहीं, ये चाहते हैं आप
आप।
नहीं तो मेरी आवाज
मैं मेरी बेटी के साथ कुछ हो तो मैं जाके गोली मारूं, ये मैं चाहती है आप?
देखिए बाकी लोग इंतजार कर रहे हैं, आप अब अब एक शांत बैठिए। संबित पात्रा, संबित पात्रा,
मेरे सामने होगा तो क्या करूंगी?
टेररिस्ट
छोड़िए ना यार,
रंजीत जी, रंजीत जी,
एक सेकंड,
टेररिस्ट का
अमीश जी,
भड़काने वाले काम कर रहे हैं आप।
एनकाउंटर,
मेरे सामने मेरी बच्ची का होगा तो मैं थानेदार का इंतजार करूंगी, मुंह तोड़ दूंगी उसका।
टेररिस्ट का एनकाउंटर कब करेंगे
क्या
जी जी जी
फिर?
वो करिए
बात कर रहे हैं आप?
मर्डरर का
ना, वो अपनी जगह सही
वही
एनकाउंटर कर रहे हैं।
है,
जी
कह रही हूँ,
लेकिन आप ये मत
जी, एक सेकंड।
वही
भड़काइए।
निषाद, निषाद शांत,
नहीं,
कह रही हूँ।
निषाद, निषाद शांत, शांत, एक सेकंड।
आप कानून के ऊपर नहीं है,
आज टेररिस्ट
संबित पात्रा, संबित पात्रा बोलेंगे और, और यहां पर ऑडियंस में बड़ी बच्चियां बोलना चाहती हैं।
कानून के ऊपर हो गए सारे, बंदूक लो निकल लो, ये बातें हो रही है यहाँ।
मुझे लगता है कि आप लोग डेली टीवी डिबेट पर आते हैं, शांत रहिए, कम से कम बोलने दीजिए आप लोगों को।
ये शांत करिए।
संबित पात्रा बोलिए आप।
देखिए मैं मैं एक आज मैं खाली भाजपा के रंजिता
बात को हम डाइवर्ट कर रहे हैं।
रंजीत जी,
रंजिता बहन एक सेकंड, रंजिता बहन एक सेकंड। देखिए मैं यहाँ से स्टेज के ऊपर से देख रहा हूँ कि जितनी भी बच्चियाँ हैं, बड़ी भी हैं, हमारी बहनें हैं, वो सब आहत हैं, रो रही हैं, दिख नहीं रहा है आंसू भले ही, मगर अपने जीवन के बारे में सोच रही है। ऐसे में हम लोग जो मंच पे हैं, देखिए हम लोग मंच पे क्यों हैं? क्योंकि हम एक जिम्मेदार नागरिक हैं, लोग हमसे कुछ सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं। अगर हम यहाँ ऐसे लड़ेंगे तो लोगों को क्या मिलेगा? मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, देखिए रंजीत जी मेरी ओपोनेंट है पार्टी वाइज, मगर आज मैं उनसे लड़ना नहीं चाहता हूँ, because देखिए एक माँ भी है, वो बिल्कुल सही कह रही है कि मेरी बेटी किस, मैं वो बहुत बड़ी भावना है और सिर्फ रंजीत जी की नहीं है, यहाँ बैठे प्रत्येक महिला की भावना है और इस भावना को हम अपने तरीके को रखें। आप कानून के विषय में बात करना चाहते हैं करिए, मगर चिल्ला के मत करिए, अपने तरीके से करिए। तुम चुप हो जाओ, तुम बैठ जाओ, ये तरीका नहीं होता है। इतने सेंसिटिव विषय में किस प्रकार का व्यवहार, जो हम लोग मंच पे खड़े हैं, क्या ये व्यवहार हमें शोभा देता है? इतना तो कम से कम सोच ले कि जनता ने हमें मंच पे क्यों बैठाया है आज। नहीं नहीं, क्या ऐसा चेहरा बना के क्या बोल रहे हैं आप?
जी
नहीं आप क्या,
नहीं, किसी ने सीखने की बात नहीं है, नॉर्मल
भड़का रहे
नहीं आप क्या है
बात कही है।
लोगों को, हमको नहीं सीखना आपसे व्यवहार।
ये, क्या चेहरा बनाया हुआ है आपने? आप शांति से रुकिए, आज लोगों को बोलने दीजिए और हमें सुनने दीजिए।
आप लोगों को अगर लोगों को भड़काना है तो आप भड़काते रहिए, मैं जा रहा हूं। ये लोगों को भड़काने
आप रेपिस्ट को
नहीं, इनको जाने दीजिए, जाने, let
वाले काम मैं नहीं करूंगा,
नहीं, आप, आप जाइए, आप
let him go, let him go.
ये
जा सकते हैं,
नहीं आप
भड़काने वाले काम नहीं करूंगा।
आपको जाना आप जा सकते हैं, वो
जाइए, आप जाइए,
हाँ, ये भड़काने वाले काम मैं नहीं करूंगा।
आपकी मर्जी हो सकती है। आप जा
और मैं
लेट हिम गो,
सकते हैं,
बता रहा
आप इनको निकाल
आपकी
हूं, ये आप लोगों को भड़का रहे, कानून से ऊपर समझ रहे,
दीजिए, आप इनको
आपको जाना आप जाएं,
मेरे को नहीं चाहिए, मेरे
निकाल दीजिए।
आपको जाना आप जाएं, आपको जाना आप चले जाएं,
को नहीं चाहिए ये प्रोग्राम। नहीं, मैं जा रहा हूं, ये भड़काने वाले काम मैं नहीं करूंगा।
ठीक है, आपकी मर्जी, ठीक है, आपने
अमीश भाई, कोई कानून में ऊपर नहीं है इनसे, कोई भी कानून से ऊपर नहीं है।
ठीक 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 ठीक, आप जा सकते हैं, जा सकते हैं आप।
ये मैं कतई नहीं मानूंगा, ना मानने दूंगा कि भाई बंदूक निकालो मारो। ये करा रहे हैं ये लोग बैठ
नहीं नहीं, कोई बंदूक
कौन बोल
करके, ये
निकाल के मारने की बात नहीं कर
रहा है?
करा रहे, ये ये करा रहे कि भाई
कौन बोल रहा है?
नहीं नहीं, एक ठीक,
एक क्या कह रहे
आपकी स्टेटमेंट
आपकी मर्जी, आप
कि हम इंतजार नहीं करेंगे, मेरे
बलात्कारियों को शह दे रही है।
ओके, ये चले जाए, ये चले जाए, कोई दिक्कत तो नहीं है।
मेरी बेटी से बलात्कार होगा, मैं बंदूक निकाल के चला जाऊंगा, मैं तो जा ही रहा हूं।
वाह,
जी जी जी,
ये बेकार के
हम नामर्द हैं
ठीक है,
भड़काने वाले काम
आप।
ठीक है, ठीक है, आप, आप जा, आप जा सकते हैं, प्लीज इन्हें जाने दीजिए।
मैं नहीं करूंगा। आपको जो करना है करिए, और आप भड़काइए देश को, और भड़काइए।
ठीक है, ठीक है, आप, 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 आप जाइए, कोई, कोई फर्क नहीं पड़ता। आ, जी जी जी, आप, आप, एक, एक, एक लड़का पीछे काफी देर से खड़ा हुआ है, वो हाथ खड़ा कर रहा है बार बार सवाल पूछने के लिए।
सर मैं मैम से एक आग्रह करना चाहूँगा। मैम आपने कहा कि प्रावधान पर भरोसा किया जाए।
किससे सवाल है?
मैम ये महोदय जो हैं बरखा जी से मेरा सवाल है कि मैम कब तक हम एक प्रावधान पर विश्वास करते रहेंगे?
बरखा जी से। जी जी
मैम ये एक मानसिकता को बदलने की ज़रूरत है इस टाइम।
जी मान
और मैम जैसा हुआ है वो एक खौफ पैदा करेगा और ये खौफ होना ज़रूरी है, हर किसी के अंदर खौफ होना ये ज़रूरी है।
हमारे हमारे पास एक संविधान है, हमारे पास हमारे अब उनका आंसर तो देने दीजिए मुझे, वैसे तो आप बोल नहीं देते।
शानदार, अच्छी बात है, अच्छा सवाल है। एक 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 तासीर तो है कि अगर जी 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 जी
हमारे पास एक संविधान है, हम एक ऐसे राष्ट्र में रहते हैं जहाँ एक लीगल सिस्टम है, तो हमें उस लीगल सिस्टम के हिसाब से ही चलना पड़ेगा। आज आप इनके लिए कल कह रहे हैं, कल टेररिस्ट के लिए, परसों मर्डरर्स के लिए, चौथी बार चोरी किया इन्होंने इसलिए इन्हें लिंचिंग कर दीजिए।
मैं मैं एक सिस्टम पे बात करता हूँ। मैं बताऊँ क्या सिस्टम है?
अगर पार्लियामेंट से ही जया भादुड़ी
ठीक ठीक है
मैं बताऊँ?
ने लिंचिंग का आह्वान
अमीश
ए, ए, एक सेकंड एक सेकंड
किया था, पार्लियामेंट में जया भादुड़ी ने लिंचिंग का आह्वान किया और मीडिया ने जोर शोर से
प्लीज़
मैडम, मानवाधिकारों की तो रक्षा के लिए टेररिस्ट के लिए रात को कोर्ट खुलवा दिए जाते हैं, और क्या करेंगे?
उसका साथ दिया, जोर शोर का साथ दिया, तो इसका अंजाम ये होना ही था।
मानवाधिकार के चक्कर में तो इस देश का सत्यानाश करने में हम तुले हुए हैं।
मानव अधिकार का बात सबके लिए है, मानव अधिकार सबके लिए है।
लंदन के अंदर मैं एक विजुअल दिखाना चाहता हूं, लंदन के अंदर एक टेररिस्ट को ऑन The spot मार दिया जाता है, एक मानवाधिकार संगठन नहीं बोलता। विजुअल देखिए आप लोग, शोएब भाई वो वीडियो देखिए, नहीं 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 वो वीडियो देखिए, पीछे चल रहा है आपके, ये देखिए क्लियर कट वहां पे मारा गया और किसी ने नहीं बोला।
के लिए होते हैं, हैवानों के लिए नहीं होते।
लंदन ब्रिज का एनकाउंटर है, आप लोग देखिए, अपनी स्क्रीन पे भी दिखाइए और दिखाइए बरकत रहे इनको, दिखाइए शोएब जमाई को।
वही मैं तो, अरे मैं तो कह रहा हूँ
जी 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 जी, वेट वेट फॉर 10 मिनट।
प्लीज़ एक मुझे बात कहनी जी, सुनिए सुनिए, देखिए सिस्टम, देखिए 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 देखिए, हम लोग हम लोग सिस्टम और ये मैंने कहता हूँ धिक्कार है ऐसे सिस्टम और ऐसी यहाँ से पार्लियामेंट्री निज़ाम में जहाँ और ऐसे लोग जो एडीआर के सर्वे में अभी आया है कि लगभग 33% ऐसे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, चाहे एमएलए हो या एमपी हो, जिनके ऊपर वुमेन क्राइम अगेंस्ट
जी जी जी, बोलिए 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 शोएब, एक बरकत जी हुआ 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 आपका। जी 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 जी, पब्लिक के बीच में ये सबसे बड़ी चर्चा। सुबुही खान बोलिए आप, काफी देर से।
चाहिए।
जी जी अमीश, बहुत शर्म की बात है कि ऐसे मुद्दे को भी पॉलिटिसाइज किया जा रहा है। जी दूसरी बात, दूसरी बात जो बार बार लीगल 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 यहाँ पे ढिंडोरा पीटा जा रहा है, तो एक कानून के जानकार से ही सुन लीजिए।
अरे भाई मैं अक्रॉस नहीं बोला हूं,
जो भी पुलिस ने किया वो कानून के दायरे में राइट टू प्राइवेट डिफेंस के हिसाब से कंप्लीटली लीगल है। वो पुलिस के हथियार छीन के भाग रहे थे, ये तो हुई कानूनी बात। दूसरी बात, एक लॉयर होने से पहले मैं एक महिला हूं और मुझे बहुत खुशी है कि उन लोगों को उनके अपराध की इस तरह से सजा मिली। मैं तो चाहती हूं कि उनकी लाशों के बॉडी इस देश के हर चौराहे पे लगनी चाहिए, ताकि बलात्कारियों के दिल में भी वो डर बैठे जो जली हुई लाशें देख के बच्चियों के दिल में बैठता है। तो इस चीज को प्लीज इमोशनल होके, एक महिला होके सोचिए।
तो आप, तो आप मानते हैं ना कि शरिया कानून लाया जाए?
और ह्यूमन राइट्स की आप बात करते हैं, ह्यूमन राइट्स,
आप माने ना कि शरिया कानून
We live in a
ह्यूमन
लाया जाए?
civilized society.
राइट्स इस देश में, अमीश, ह्यूमन राइट्स इस देश में सिर्फ बलात्कारियों के लिए मांगा जाता है,
Do we live in a barbaric society? Are we living in a barbaric society?
मुझे लगता है कि रेप के
आतंकवादियों के लिए माना जाता है।
Do we live in a civil society or are we living in a barbaric
मामले में लोग चाह रहे हैं कि शरिया कानून ला दिया जाए, जो ऐसी आवाजें हैं।
जी जी जी, एक सेकंड, नहीं नहीं देखिए, ये
society where we can go ahead with this?
एक सेकंड मारेंगे
देखिए, नहीं नहीं एक एक सेकंड एक सेकंड, ये किसी को जूता मारने की बात मत करिएगा आप।
An eye for an eye.
फिर फालतू बात मत, फालतू बात नहीं, अमीश
नहीं नहीं, आप वो कोई भी बात बोल रहे हैं, मैंने सुना नहीं आप बोले कि मैं ऑडियंस को जूता निकाल के मारूंगा। क्यों मारेंगे आप जूता?
नहीं, हमने नहीं बोला
नहीं नहीं, आपने इशारा करा, गलत करा आपने, नहीं गलत करा आपने, सब संबित पात्रा संबित पात्रा बोलिए बोलिए बोलिए।
वो आप, आप फालतू
देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ
और ये शरिया लॉ की बात नहीं है।
मैं देखिए एक सेकंड भाई मेरे एक
गलत इसको टोन में लेके जा रहे हैं।
पे लटकाना ये क्या है?
एक सेकंड।
नहीं नहीं नहीं।
अमीश भाई अमीश भाई अमीश भाई देखिए मैं बार बार कह रहा हूं कि यहां पर हम पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव होकर एक पॉइंट स्कोरिंग के लिए डिबेट ना करें।
वाजिब बात।
हो सकता है मैं बीजेपी का स्पोक्स पर्सन हूं, एक डिबेट में मैं बीजेपी का स्पोक्स पर्सन नहीं रहूंगा, बीजेपी बीजेपी नहीं करूंगा या कांग्रेस कांग्रेस ये नहीं करेंगी तो हमारी पार्टियां बंद नहीं हो जाएंगी। इसलिए कुछ देर के लिए हम मनुष्य होकर बात करें, और बिल्कुल प्रवक्ता होकर बात ना करें।
बहुत अच्छी बात
दूसरी बात है, देखिए ये जो शरिया लॉ, प्लीज मैं आपसे निवेदन करता हूं, अच्छी कुछ पॉइंट्स बहुत अच्छे आपने कहे, आपने इसका समर्थन किया है, वो अच्छी बात है, मगर आप बार बार, मैंने तीन बार सुन लिया, आपने कहा कि शरिया लॉ होना, इसमें आप कहीं ना कहीं अपना एक महत्वाकांक्षा कि आप शरिया लॉ इस देश में ले आइए, ये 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 शरिया लॉ का डिबेट नहीं हो रहा है।
तो वही इसके बाद
ये डिबेट सर एक सेकंड कंप्लीट कर लूं, ये शरिया लॉ हिंदुस्तान में होना चाहिए नहीं होना चाहिए उसका डिबेट नहीं होना चाहिए, नहीं है। और आप अपने मकसद के लिए इतने महत्वपूर्ण डिबेट को भटकाइए मत। ये डिबेट एक सेकंड सर, सर एक सेकंड मैं कंप्लीट कर
नहीं बताइए हमारा संविधान दूसरे देशों से बहुत सारी चीजें बोरो करता है ना, नहीं,
तो ये फिर शरिया पे ये ये कहाँ शरिया
पे ये टॉपिक नहीं, ये टॉपिक है क्या?
नहीं नहीं नहीं
जी जी बच्चियां कुछ कह रहे थे, एक सेकंड रुकिए आप। बच्चियां बच्ची देखिए कोई नहीं चाहता यहाँ पे शरिया कानून की बात हो।
कानून बनाने चाहिए ना,
कानून तो पहले ही
ये हलाला वाले लोग शरिया की बात करते हैं।
जी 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 बच्चों को बोलने दीजिए। बोलिए बोलिए क्या
फर्स्टली रंजीत मैम आपके थॉट्स को सैल्यूट है। एंड बरखा मैम से मेरा क्वेश्चन है कि मैम आप कानून कानून कर रहे हो, बट आप कानून ऐसे कानून का क्या फायदा जहां गर्ल्स सेफ फील ना करें।
अच्छी बात है आपकी।
उसी के ऊपर तो काम करने की बात कर रही हूँ कि सॉल्यूशंस ढूंढो।
मैम आप बोल रही अगर आज एनकाउंटर नहीं होती तो अपराधियों में और हिम्मत आ जाती है अपराध करने के लिए। आपको नहीं लगता ये बहुत बड़ी सबक है अपराधियों के लिए आज जो एनकाउंटर हुआ है?
मैं नहीं समझती, उसमें हो सकता है कोई इनोसेंट हो, कोई बड़ी मछली।
अमीश
नहीं किया हो।
सेम सेम है इस पर।
पूरी नहीं हुई थी।
बरखा मैम।
चारों में से हो सकता है कोई कोई बड़ी मछली, कोई मछली बड़ी मछली को बचाया जा रहा है।
नहीं, नहीं, एक रंजीत- खड़े- खड़े-
ये भी संभावना है कि कोई बड़ी मछली को बचाया जा रहा है। आप इस बात को समझिए।
चारों में कोई इनोसेंट भी था।
नहीं नहीं ये ये आपने बड़ी बात आप कह रही एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड शरिया लॉ पे नहीं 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 एक सेकंड, ये कह रही है कि उनमें से कोई इनोसेंट हो, इन्होंने तो अभी तक आपको ये तो नहीं पता लगा कि मुजरिम कौन था, लेकिन इनोसेंट आपने डिक्लेयर कर दिया।
मैंने ये बोला है कि एक
सुबुई सुबुई ये इनोसेंट वाला
चाहे पचास गुने एक आपको पता होगी ये बात।
अरे अगर मुजरिम भागेगा तो पुलिस मारेगी, मुस्लिम मुजरिम भागेगा तो पुलिस मारेगी।
अभी कोर्ट
हर चार मिनट में एक लड़की का रेप हो रहा है, उसमें चार महीने की भी है, बारह साल की भी है,
और पचासी साल की भी है।
तो हम they are not innocent. जो बलात्कारी है वो इनोसेंट हो
अब रंजीत जी, फिर सुबुई आप।
जो बलात्कारी है वो इनोसेंट हो सकता है, लेकिन लाखों बलात्कार हो रहे हैं, they are not innocent. उनको जो बलात्कार करे, अरे कहीं इनोसेंट तो नहीं है।
वाजिब।
अरे मरने दो दो चार को तो पता चले।
मैं ये कह रही हूँ कि उन चारों में से कल को पता चलता है एक इनोसेंट है, फिर हम कहाँ खड़े हैं?
लाखों बलात्कार हो रहे हैं, लाखों बलात्कार हो रहे हैं, आप खोजिए उसमें से।
संबित जी आप बताइए कि अगर चारों में से एक इनोसेंट हो फिर फिर हम कहाँ खड़े हैं?
वाह,
हम ऐसे बारबेरिक
देखिए
जी।
सोसाइटी में नहीं रहते।
देखिए मैं एक बात जवाब देता हूँ। देखिए हिंदुस्तान में, हमारे देश में ऐसा क्यों हो रहा है कि मानव अधिकार किस किस का होता है?
I salute you.
मानव अधिकार आतंकवादी का होता है, रेपिस्ट का होता है, चोर, डकैत, इन सबका मानव अधिकार है। मानव अधिकार किसका नहीं होता है? आर्मी के अधिकारी को तो बिल्कुल नहीं होता है, पुलिस अफसरों का तो कतई मानव अधिकार होना नहीं चाहिए। जिस दिन उनका मानव अधिकार होगा हाथ हाहाकार मच जाएगा, इनका कहां से मानव अधिकार? देखिए समझना होगा कि दानव का कभी मानव अधिकार नहीं होता है, जो मानव होता है उसी का मानव अधिकार होता है।
वाजिब बात।
जो लोग जो लोग जो लोग दूसरों को मारते हैं, दरिंदों की तरह बलात्कार करते हैं, हम उनकी मानव अधिकार को लेकर यहाँ डिबेट करेंगे, इससे निकृष्ट हम नहीं हो सकते हैं।
मर्डरर्स,
कृपया देखिए हमारे इस डिबेट को दिशा की माँ पिता भी देख रहे होंगे, हो सकता हो देख रहे होंगे, उनके दिल पे क्या गुजरेगा अगर हम कहेंगे ये रेपिस्ट इनोसेंट थे। वो आतंकवादी, जिन आतंकवादियों के लिए हम तमगे उठाकर कहते हैं कि अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं, Yakub Memon you are hang because you are a Muslim. आप इमेजिन करिए जिन घरों में लाशें आई होंगी, 200-400 लाशें बिछी थी 26/11 में, उन घरों में क्या गुजरता होगा जब इनके मानव अधिकार के विषय में हम बात करते हैं।
जी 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 जी।
सोचिए जरा।
कई बार हमने बहुत सारी बातों को सुना है और इस पर बहुत सारी बहस इस समय तमाम न्यूज चैनल्स पर चल रही है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आखिरी दौर हम सोल्यूशन का करें। बरखा त्रेहन, आप क्योंकि विरोध में खड़ी हैं, आपको लगता है कि ऐसा एनकाउंटर नहीं होना चाहिए था, आपका वो पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, उसका अभिनंदन भी है, उसका स्वागत भी है, लेकिन लोगों की भावना हमें दृश्यों में दिख रही है। पटाखे जलाए गए हैं, फूल मालाएं फेंकी गई हैं, उन पुलिस वालों को पैर छुए गए हैं, उनको राखी बांधी गई है, और यहां पर मुझे नहीं लगता पचानवे परसेंट लोग, पचानवे परसेंट ये जो ऑडियंस है, ये अठानवे परसेंट, सौ परसेंट, सौ परसेंट, मैं आप, मैं अपने सौ में से सौ परसेंट जो ऑडियंस है वो भी कह रही है सही हुआ है। लेकिन क्या आपको लगता नहीं है तासीर बननी जरूरी थी, क्योंकि पानी सर से ऊपर जा चुका था?
पानी सर से ऊपर जा चुका है, इससे सहमत हूं, लेकिन लिंचिंग कोई भी हल नहीं है। हमें सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा, बिल्कुल सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा।
क्या है सोल्यूशन बताइए, सोल्यूशन क्या है?
हमें अपने एजुकेशन सिस्टम में काम करना पड़ेगा, हमें वुमेन सिक्योरिटी पे काम करना पड़ेगा, लेकिन बर्बेरिक सोसाइटी नहीं कर सकते हम।
जी जी रंज, र, जी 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 जी, ये तो कब से कर रहे हैं हम लोग, कब से कर रहे हैं? ठीक है ji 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 ji, आई फॉर आई की बात नहीं है।
An eye for an eye ये नहीं ले सकते हम। ये बिल्कुल है, ये an eye for an eye, और इससे रुक जाएगा
निर्भया के, निर्भया के दरिंदे अभी तक जिंदा हैं।
हमारे जो पेरेंट्स बैठे हैं वो लड़के और लड़की का डिफरेंसेस ये सब तो चलता रहेगा, लेकिन जो हर चार मिनट पे जो बलात्कार हो रहे हैं उसके लिए क्या सुधारना सोल्यूशन है? ये मैं आपसे पूछती हूँ कि कानून का डर, डर, डर,
समय सर
encounter का। इस एनकाउंटर का अंजाम दूरगामी सोचिए, दूरगामी दूरगामी सोचिए इस
कानून का डर, प्लीज प्लीज सुनिए, दूरगामी सोच रही हूँ। अरे सुनिए भाई, आपने
मैं एक बरखा,
एनकाउंटर में।
बोल लिया,
बरखा जी, बरखा जी,
रिवेंजफुल
आपने बोल लिया कानून का,
आपको सुना गया, आपको सुना गया, पूरा सुना।
रिवेंजफुल रिवेंजफुल तरीके से इसका असर अभी आपको दिखेगा।
देखिए कानून, मैं बदला नहीं बोल रही हूं, मैं बार बार कह रही हूं कि बलात्कारियों को कानून का डर, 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 ये शब्द दिखाना और समझाना बहुत जरूरी है।
समय समय। सम, संबित, क्या आपको लगता है कि देश भर में यह तासीर अगर फॉलो होगी तो एक एनआरकी भी बन जाएगी?
देखिए, मैं तो अभी पंद्रह सेकंड आपने दिया है, इस का सदुपयोग करना चाहता हूं। निर्भया की मां भी देख रही होगी, उनके पिताजी भी देख रहे होंगे। सुबह से आज वो बहुत परेशान थे क्योंकि उनके केस को सात साल हो गए। क्यूरेटिव पिटीशन सुप्रीम कोर्ट की तरफ वो कोशिश हो रही है कि क्यूरेटिव पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करे। मैं तो निवेदन करूंगा, मैं बहुत छोटी चीज़ हूं, मैं एक नागरिक के रूप में निवेदन करूंगा कि सुप्रीम कोर्ट किसी तरह भी इनके क्यूरेटिव पिटीशन को प्रश्रय ना दे। इनको जल्दी से जल्दी एकदम हो सके तो इसी हफ्ते फांसी निर्भया के जो दरिंदे थे उनको फांसी चढ़ाया जाए। देखिए, यही मेरा पंद्रह सेकंड में इतनी अपील है। और एक आज बहुत बड़ी चीज़ मैं देख रहा हूं, मैं जिस भी महिला की आंखों में देख रहा हूं एक चमक देख रहा हूं, उनके दिल के अंदर एक भावना का कहीं ना कहीं कदर देख रहा हूं। ये कलेक्टिव कॉन्शियसनेस है और कुछ तो कारण है ना जिसके कारण आज ये चमक इनकी आंखों में है, है ना? कोई कारण तो है ना।
जी
जिस दरिंदगी के साथ दिशा के साथ अपराध किया गया, पूरा हिंदुस्तान हिल गया था और आज इनको लग रहा है कि नहीं, दिशा मैं ही थी और मुझे न्याय मिला है।
जी जी, बड़ी अच्छी बात बोली आपने।
आज से हम लोग ये बोलना छोड़ दो कि बे, बेटी की इज्जत चली गई।
जी जी जी, बेटे की इज्जत को कुछ नहीं हुआ था, जिस लड़के ने ये जघन्य अपराध किया था उसकी, उसके परिवार की इज्जत मिट्टी में मिल गई। ये कहना शुरू करना पड़ेगा, यही सबसे बड़ा परिवर्तन होगा। जब तक हम ये नहीं कहेंगे कि लड़के की इज्जत गई है, उसके परिवार की इज्जत गई है, तब तक इंसाफ नहीं होगा। लेकिन आज आखिरी दौर में इसके निष्कर्ष में मैं एक ही शब्द कहना चाहता हूं कि कभी-कभार ईश्वर भी इंसाफ करता है, और क्या यह वाकई ईश्वर का इंसाफ था? यही बात सोचने वाली है। नमस्कार।